नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel J L Jharkhand lives में। दोस्तों यहाँ पर छठी JPSC का विवाद अभी तक खत्म नहीं हुआ है और इसमें एक नया मोड़ फिर से आ गया है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, छठी JPSC का मामला अब यहाँ पर जो है एकल पीठ के आदेश पर रोक लगाने के लिए JPSC ने याचिका दायर कर दी है। जो JPSC है अब यहाँ पर डबल बेंच में सुनवाई को लेकर एकल पीठ के आदेश को निरस्त करने का आग्रह किया है, उन्होंने अपील की है और इसी संबंधित हम लोग यहाँ पर इस वीडियो में पूरे डिटेल्स में देखने वाले हैं दोस्तों। तो अगर आप J L Jharkhand live channel में अगर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही जो बेल आइकन बना हुआ है उसको प्रेस कर लीजिए ताकि आगे का जो भी अपडेट्स अगर वीडियो आएगी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको यहाँ पर मिल जाया करेगी। तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और चलिए हम लोग यहाँ पर पूरी डिटेल्स में समझते हैं कि आखिर मामला क्या है। तो छठी JPSC जो है यहाँ पर जो एकल पीठ का आदेश जारी किया गया था छठी JPSC को, और जो रिजल्ट था वो उसे निरस्त कर फ्रेश रिजल्ट यहाँ पर प्रकाशित किया जाना था, लेकिन अब यहाँ पर JPSC ने मन बना लिया है कि इस आदेश के खिलाफ यहाँ पर डबल बेंच में जो है यहाँ पर याचिका सुनवाई करने के लिए यहाँ पर उन्होंने याचिका दायर कर दी है। तो छठी JPSC के जो एकल पीठ का जो आदेश था उस पर रोक लगाने के लिए यहाँ पर उन्होंने याचिका दायर कर दी है। JPSC के द्वारा यहाँ पर याचिका दायर किया गया है। तो चलिए हम लोग यहाँ पर देखते हैं, झारखंड लोक सेवा आयोग की ओर से हाई कोर्ट में छठी JPSC मामले में एकल पीठ के आदेश के खिलाफ अपील याचिका दाखिल की गई है। आयोग की ओर से एकल पीठ के आदेश पर रोक लगाने की मांग की गई है। तो जो कहा गया था, जब सिंगल बेंच में सुनवाई हुई थी तो कहा गया था कि जो रिजल्ट प्रकाशित की गई है उसे निरस्त कर एक फ्रेश रिजल्ट जो कि रिवाइज्ड रिजल्ट होगा और उसमें जो क्वालिफाइंग पेपर था उसका मार्क्स ऐड कर दिया गया था उसे हटाकर फ्रेश रिजल्ट यहाँ पर जारी किया जाए। लेकिन अब यहाँ पर JPSC ने जो है वो एकल पीठ के आदेश पर रोक लगाने की मांग की है। एकल पीठ ने छठी JPSC की ओर से मेरिट जो लिस्ट जारी की गई थी उसमें संशोधित मेरिट लिस्ट जारी करने का निर्देश यहाँ पर जारी किया था। तो ये अब यहाँ पर मामला जो है वो अब फिर से हाई कोर्ट पहुँच गया है। तो मामला जो था यहाँ पर पेपर वन हिंदी और अंग्रेजी में क्वालिफाइंग मार्क्स का जो कुल प्राप्तांक था उसे भी जोड़ा जाना सही है, ऐसा JPSC का कहना है याचिका में। आयोग ने विज्ञापन के अनुसार ही मेरिट लिस्ट जारी किया है, ये JPSC कह रही है, इसलिए एकल पीठ के आदेश पर रोक लगाते हुए इसे निरस्त किया जाना चाहिए, ये अपील की गई है डबल बेंच में सुनवाई के लिए। बता दें कि इससे पहले छठी JPSC में चयनित करीब 100 से अधिक अभ्यर्थियों ने एकल पीठ के आदेश को चुनौती देते हुए कोर्ट में अपील दाखिल की थी। तो जो अभ्यर्थी थे जो क्वालिफाई कर गए थे, जिनका सिलेक्शन हो गया था, उन्होंने भी अपील की थी और अब JPSC भी वहां पर जो है वो अपील करने पहुंच गई है, यानी कि अपील कर दी है। उनकी याचिका में भी JPSC की ओर से मेरिट लिस्ट सही बताया गया है और बीते जून माह में झारखंड हाईकोर्ट की एकल पीठ ने छठी JPSC की मेरिट लिस्ट को निरस्त कर दिया था और अदालत ने JPSC को आठ सप्ताह में, ठीक है, दो महीने के अंदर संशोधित मेरिट लिस्ट जारी करने का निर्देश दिया था। लेकिन अब यहाँ पर फिर से JPSC जो है वो यहाँ पर डबल बेंच में सुनवाई को लेकर यहाँ पर निरस्त करने की मांग कर रही है JPSC. तो इससे पहले यहाँ पर जो JPSC के वर्तमान में अध्यक्ष है अमिताभ चौधरी, उन्होंने राज्यपाल से कल ही जो है यहाँ पर मुलाकात की थी और मुलाकात करने के बाद अब यहाँ पर जो है वो JPSC जो है वो छठी JPSC का जो फाइनल मेरिट लिस्ट प्रकाशित किया गया था उसकी उसे सही बताते हुए जितनी भी जो प्रोसेस हुई है उसे सही बताते हुए डबल बेंच में हियरिंग को लेकर यहाँ पर उन्होंने याचिका दायर की है। तो अब देखने वाली बात होती है कि डबल बेंच में क्या आखिर निकल कर आता है, क्या यहाँ पर फैसला जो है वो JPSC के पक्ष में जाता है या फिर अभ्यर्थियों के पक्ष में जाता है, या फिर जो है वो झारखंड हाई कोर्ट का जो एकल पीठ का जो आदेश था वो बरकरार रहता है। तो ये देखने वाली बात होगी आगे जब सुनवाई होगी, हियरिंग डेट जो यहाँ पर रखी जाएगी। तो फिलहाल ये अपडेट्स थी दोस्तों की छठी JPSC को लेकर JPSC विभाग जो है वो याचिका दायर कर दी है डबल बेंच में सुनवाई के लिए और इसे निरस्त करने का जो एकल पीठ का आदेश था उसे निरस्त करने की मांग की है। तो दोस्तों आगे जो भी अपडेट्स होगी हर अपडेट्स अब तक हम यहाँ पर पहुँचाते रहेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई जरूर लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को आप लोग अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर कर दिया करिए ताकि अन्य लोग भी यहाँ पर जुड़ सकें और सारी जानकारी पा सकें।
यदि आप JPSC की तैयारी कर रहे हैं तो ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ के लिए डाउनलोड करें आज ही हमारा।